A very good afternoon to all of you दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन के सिक्स और YT Education के इस प्लेटफॉर्म पे। bihar में कांस्टेबल की रिक्रूटमेंट निकाली गई है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पद की ये टोटल बहाली थी। यहाँ पे इस बहाली के एग्जामिनेशन डेट भी रखे गए थे, एक अक्टूबर, सात अक्टूबर और पंद्रह अक्टूबर। एक अक्टूबर को परीक्षा भी ली गई, लेकिन पेपर लीक होने के कारण इस परीक्षा को स्थगित कर दिया गया, रद्द कर दिया गया और बाकी दोनों डेट में जो परीक्षाएँ होने वाली थी उसको स्थगित कर दिया गया। कारण था यहाँ पर पेपर लीक मामला। अब ये मामला जो है निकलकर जो है ई ओ यू यानी कि आर्थिक अपराध इकाई के पास जाती है और इसके ऊपर जो है सरकार का दबाव बनाया जाता है कि आप लोग जल्द से जल्द इनकी जांच में लगिए और पकड़िए जो इसमें संलिप्त है। वैसे तो बहुत लोगों के पास यहाँ पर केस हुआ, लगभग सौ लोगों से ऊपर जो है केस दर्ज हुआ है, उसमें उन सबकी जांच पड़ताल चल रही है, ये सारी चीज़ें सामने आ रही हैं। लेकिन देखिए, जब तक कि बड़ी मछली को नहीं पकड़ा जाएगा ना, छोटी मछलियों को यहाँ पे निशाना बनाकर उन पे वार कर करके ये सारी चीज़ें जो है ना न्यूज़ में रहती जाएंगी। और आर्थिक अपराध इकाई बस एक टाइम ऐसा आएगा, ये बताया जाएगा कि कोई एक ऐसे संलिप्त है इसमें जो कि माफिया है, और ये काम फिर अगले साल होगा या फिर अगली जो परीक्षाएं होंगी उन परीक्षाओं में ये फिर से काम होने जा रहा है। तो अगर ये सारी चीज़ें ऐसा हो रही है तो क्यों हो रही है, इसका जिम्मेवार या तो सरकार है या तो आयोग है। इन दोनों में से ही चीज़ें हैं, चूँकि ये लोग सही से ये परीक्षा करा ही नहीं पा रहे हैं, तो या तो सी एस बी सी आयोग को ही यहाँ पे ख़त्म कर दिया जाए, ये जिम्मेवारी सिपाही भर्ती को भी लेकर बी पी एस सी जैसे संस्था को दे दी जाए, जो कि एकदम बिल्कुल निष्पक्षता से और पारदर्शिता से यहाँ पे इसकी परीक्षा करा सके। क्योंकि देखिए, यहाँ पर सवाल ये नहीं है कि परीक्षा में एक दो लोगों का सेटिंग से हो जाए, यहाँ सवाल ये है कि अगर जिसका सेटिंग से हो रहा है वो किसी का मेरिट मार के जा रहा है आगे, और अगर वो मेरिट से नहीं जा रहा है, किसी और का मेरिट खा रहा है वो, तो इसका मतलब कि वो छात्र पीछे रह जाएगा जो कि गरीब, किसान, मजदूर का बेटा है और जिसके पास पैसे नहीं है कि वो सेटिंग करा के ये नौकरी पा सके। और सेटिंग यानी कि चोरी, चोरी से अगर कोई सिपाही बन रहा है, चोरी करके अगर, तो वो तो चोर हो गया। चोर ही अगर सिपाही बन जाएगा तो समझिए कि आपके समाज में क्या मैसेज जाएगा। और चोर ही जब आपका रक्षक रहेगा, यानी कि भक्षक ही एक रक्षक रहेगा, तो समझिए कि आपकी रक्षा कौन करेगा। फिर तो वही हाल होगा जो कि ये आप लोगों के ऊपर अत्याचार करेंगे, आपसे पैसे भी खाएंगे और ये आपको समाज में ठीक से जीने भी नहीं देंगे। तो ऐसे में चीज़ों को यहीं से रोकना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे रोकने के लिए क्या हो सकता है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जो हेल्पलाइन नंबर जो दिए गए हैं देखिए, इसमें सहायता की जा रही है। सहायता कैसी हो रही है? तो सहायता हो रही है कि आप इस हेल्पलाइन नंबर पे, चूँकि देखिए मैंने आपको कई वीडियोस में बताए हैं कि 1903 ये हेल्पलाइन नंबर जो है ना, ये पुलिस कंट्रोल का नंबर है। अगर आपके आसपास ऐसी चीज़ें हो रही हैं, घटित ऐसा चीज़ें निकल कर सामने हो रही हैं, जैसे कि कोई सेटिंग करवा रहा है, कोई पेपर लीक का बात कर रहा है, कोई पेपर खरीदने का बात कर रहा है, कोई जुगाड़ का बात कर रहा है, तो आप लोग यहाँ पे कंप्लेन करें, लेकिन बिना साक्ष्य के आप लोग कंप्लेन मत कीजिएगा। आपके पास उसका प्रूफ होना चाहिए, एविडेंस होना चाहिए कुछ ना कुछ, ताकि उस पर ये पुलिस कार्रवाई कर सके। क्योंकि बहुत सारे कॉल आ रहे हैं यहाँ पर पुलिस को कि ऐसी ऐसी चीज़ें हो रही हैं सर हमारे गांव में, हमारे क्षेत्र में, लेकिन उनके पास कोई पुख्ता सबूत नहीं है, तो उनकी मदद नहीं हो पा रही है। लेकिन जितने भी कॉल आ रही हैं उसमें तेईस सदस्यीय टीम जुटी हुई है जो कि इसके ऊपर काम कर रही है, जिसमें कि आर्थिक अपराध इकाई ने भी इस मामले में ज़्यादा जानकारी प्राप्त करने के लिए बीते दिनों हेल्पलाइन नंबर के जरिए यहाँ पे काम किया। आप लोग जो है ना ईओयू का जो है वेबसाइट ओपन कर लीजिएगा, है ना, और वहाँ से हेल्पलाइन नंबर उनका भी रख लीजिएगा। ऐसी घटनाएं कहीं भी हो रही हैं तुरंत खबर कीजिए, चाहे आपके गांव में, आपके घर में ही क्यों ना हो रहा होगा, है ना। अगर वो एक सेटिंग से आपका सीट खा सकता है तो वो सोचिए कि कितने गरीब परिवार का भविष्य खराब कर रहा है। तो ये आपको मैं जानकारी देने आया हूँ। इस चीज़ को लेकर यहाँ पे एक न्यूज़ नोटिफिकेशन आया है जहाँ पे बोला गया है कि हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया था, जिसके बाद अब तक इस हेल्पलाइन नंबर पर दर्जनों फ़ोन आ चुके हैं और लोग केस से जुड़ी हुई भी जानकारी आपको दे रहे हैं, अधिकारियों को दे रहे हैं जानकारी। इनमें कई सूचनाएं जो है आर्थिक अपराध इकाई के काम में भी लगे हुए हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे जो है आप सभी को बता दें कि ये ईओयू से भी आपका काम हो जाएगा अगर आप यहाँ पे कंप्लेन करते हैं। तो इनमें कई सूचनाएं जो हैं आर्थिक अपराध इकाई के काम में भी आ रही है, जिन पर कि आगे की जांच को और भी आसानी या उसको शुरुआत करने का मौका मिल रहा है। बता दें कि सूत्रों की माने तो सिपाही परीक्षा पेपर लीक मामले में ईओयू की टीम ने, यानी कि जो आर्थिक अपराध इकाई है उसकी टीम ने यहाँ पर गिरफ्तार लोगों में कुछ को रिमांड पर भी ले रखा है और रिमांड पर लेकर पूछताछ करने की तैयारी में भी है। अन्य कुछ लोगों से भी पूछताछ संभावित है, यानी कि ऐसी संभावनाएं बताई जा रही हैं। लेकिन बताया जाता है कि इस मामले में जुड़े अब तक के सभी अहम साक्ष्यों को वैज्ञानिक अनुसंधान किया जा रहा है, यानी कि इसके ऊपर जो है कुछ साइंटिफिक तरीके से भी इसकी जांच की जा रही है। वैसे तो ये सारा चीज़ ईओयू की टीम ही जानती है कि क्या हो रहा है, जिसकी रिपोर्ट एक दो रोज में आपको आर्थिक अपराध इकाई को मिलने की संभावना है। रिपोर्ट के आधार पर जांच ठोस निर्णय तक पहुंच चुकी है। कई और लोगों की गिरफ्तारी भी हो सकती है। इधर जो है bihar राज्य सिपाही चयन परिषद यानी कि सीएसबीसी की तरफ से एक इंस्पेक्टर रैंक के पदाधिकारी को जांच में हर तरह का सहयोग प्रदान करने के लिए नोडल पदाधिकारी इनको नियुक्त किया गया है। तो ऐसे लोगों की ज़रूरत है यहाँ पर, है ना, कि जो कि इसमें मदद कर सकें।
और नहीं कि ऐसे कि जो चोर बन के सिपाही बने हुए हैं, चोर वो जो कि सिपाही बने हुए हैं। यहाँ पर ऐसे लोगों की ज़रूरत है जो, जो कि जिनकी मदद से यहाँ पे इसके जांच में इनकी मदद मिल रही है। आर्थिक अपराध इकाई के स्तर पर पेपर लीक में जितने तरह के सवाल किए जा रहे हैं या दस्तावेज मांगी जा रही है, उन्हें मुहैया कराने की जिम्मेवारी इस नोडल पदाधिकारी को हो रही है और मामले की जांच भी जारी है। पकड़े गए लोगों की पूछताछ के आधार पर कार्रवाई भी हो रही है। तो ये मैं सिर्फ न्यूज़ देने नहीं आया था, आपको थोड़ा सतर्क करने भी आया था कि आप लोगों के आसपास भी यहाँ पर अगर ऐसी घटनाएं हो रही हैं तो आप लोग भी इसका हिस्सा बनिए, यहाँ पर चोर को सिपाही मत बनने दीजिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, लेकिन आने वाले वैकेंसीज़ की तैयारी में आप लोग जुड़िए हमारे साथ, हमारे YT Education के टेलीग्राम पे भी, और हमारा एक एप्लीकेशन है YT Education का, उसे भी आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पे जल्द ही आप लोगों को कुछ वीडियोस मिलेंगे जो कि आपके Bihar SI, Bihar SSC के परीक्षाओं से संबंधित एमसीक्यूज, मॉक टेस्ट वगैरह होंगे, जहाँ पे आप अच्छे से अपनी परीक्षाओं की तैयारी कर सकेंगे। तो बिल्कुल यहाँ पे जुड़िए हमारे साथ आज ही, और YT Education का टेलीग्राम भी आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, जहाँ पे रोज़ सुबह आठ बजे आपको करंट अफेयर और ग्यारह बजे आपको फुल मॉक टेस्ट का सीरीज़ भी आपको रोज़ प्रोवाइड किया जा रहा है। यहाँ पे अभी स्पीडी करंट अफेयर का सेशन चलाया जा रहा है और यहाँ पे प्रैक्टिस सेट का जो है फुल मॉक टेस्ट का प्रैक्टिस सेट का सेशन दिया जा रहा है। तो ये दोनों बिल्कुल फ्री है, जबकि आप लोगों को जुड़ना होगा यहाँ पे और इसका टेस्ट प्रोवाइड किया जा रहा है, उसको अटेंड करना होगा। ये आपका बिहार एसएससी, बिहार दरोगा के अलावा बिहार सिपाही के भी जो जीके जीएस के सेक्शन है उसमें आपको हेल्प करेगा। तो आप अपनी तैयारी में ज़रूर जुड़िए हमारे साथ। इस वीडियो के माध्यम से ये जानकारी आप लोगों तक पहुंचानी थी। और आपके पास हेल्पलाइन नंबर मैंने फिर से दे दिया है 1903, और आप लोग ईओयू की जो आर्थिक अपराध इकाई का जो आपका ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से जाके जो है इनका भी आप लोग ले सकते हैं हेल्पलाइन नंबर, ठीक है, और आप भी इनकी मदद कर सकते हैं। जय हिंद।